कुछ लोगों को बेसन और सूजी से बनी चीज़ें खाने से जलन और एसिडिटी की समस्या हो जाती है। ऐसे में सबसे पहले आपको यह जानना चाहिए कि कहीं आपको इन दोनों चीज़ों से एलर्जी तो नहीं है। इसके अलावा कई दूसरी स्थिति में भी बेसन और सूजी से बनी चीज़ें खाना आपको नुकसान पहुंचा सकता है। तो चलिए जानते हैं कब आपको बेसन और सूजी से बनी चीज़ें नहीं खानी चाहिए। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। पहला है खाली पेट। खाली पेट बेसन और सूजी का सेवन फायदेमंद नहीं होता है। ये पेट के पीएच स्तर को बिगाड़ता है और मेटाबॉलिज्म को धीमा करता है। बेसन और सूजी से बनी चीज़ों की जगह रागी और ओट्स से बनी चीज़ें खाना ज़्यादा फायदेमंद होता है। दूसरा है ब्लड शुगर में। सूजी में फाइबर की भरपूर मात्रा होती है। फाइबर आपके रक्त प्रवाह में कार्बोहाइड्रेट के अवशोषण को धीमा कर देता है और भोजन के बाद ब्लड शुगर के स्पाइक्स को नियंत्रित करने में मदद करता है, लेकिन लो ब्लड शुगर में इसे ना खाएं। अगला है डायबिटीज के मरीजों के लिए बेसन का सेवन फायदेमंद है क्योंकि इसमें फाइबर की अच्छी मात्रा होती है, लेकिन आपको अगर लो ब्लड प्रेशर की समस्या है तो बेसन का ना खाएं। पेट से जुड़ी समस्याओं में कब्ज की समस्या हो तो बेसन या सूजी में बनी चीज़ें भूलकर भी ना खाएं, इससे आपकी परेशानी बढ़ सकती है। बेसन और सूजी से बनी चीज़ें खाने से आपको एसिडिटी और ब्लोटिंग की समस्या भी हो सकती है। इन चीज़ों को ज़्यादा मात्रा में खाना मेटाबॉलिज्म को स्लो कर देता है और पेट को लंबे समय तक भरा भरा रखता है। बेसन और सूजी से बनी चीज़ें खाने के बाद पानी पीने की ज़्यादा ज़रूरत महसूस होती है और जब हम ऐसा नहीं करते हैं तो एक के बाद एक चीज़ें खाते रहते हैं तो हमें एसिडिटी और ब्लोटिंग की समस्याएं हो जाती है। अगला है एलर्जी होने पर। अगर आपको गेहूं से एलर्जी है तो आपको सूजी से बनी किसी भी चीज़ें का सेवन नहीं करना चाहिए। ग्लूटेन सेंसिटिविटी और सीलिएक रोग में भी सूजी का सेवन पेट में दर्द, दस्त और सूजन की वजह बन सकता है। कुछ लोगों को बेसन से भी एलर्जी होती है। इसे खाने के बाद त्वचा पर लाल चकत्ते होने की समस्या हो सकती है। अगर आपको भी इन सभी परेशानी है तो सूजी और बेसन का सेवन ना करें।